नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trusted channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 7 July current affair Hindi English दोनों ही भाषाओं में UPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का हमारा सेशन। देखिए UPSC और EPFO का हमारा कंप्लीट पेड ग्रुप चल रहा है, अगर आप लोग को ज्वाइन करना है और या फिर टेस्ट सीरीज का भी सिर्फ आप पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए 8564880530 और 9696066089 पे कॉल कर सकते हैं। देखिए ये हमारे सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं, इंस्टाग्राम पे भी हम आ चुके हैं। जो पीडीएफ पेड होती है उनकी पिक्स भी हम यहाँ इंस्टाग्राम पे देते हैं। study for civil dot services और टेलीग्राम के हमारे तीन चैनल हैं, only current affairs, study for civil services और ओनली UPSC डेडिकेटेड चैनल है ये UPSC के छात्रों और छात्राओं के लिए। देखिए UPSC और अ, कोई भी जो अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन है उनके लिए जो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए जो Topics आज के हमारे इंपॉर्टेंट हैं, पहले तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Chettur Sankaran Nair, ठीक, दूसरा है Punjab Suba Movement और CoWIN Global Conclave, fly ash और Anti-Methanogenic Feed Supplement Harit Dhara इसका नाम दिया गया है, ठीक। और देखिए पहला जो हमारा टॉपिक है Chettur Sankaran Nair. देखिए क्या है कि, अ, करण जौहर जी जो हैं, एक आपने सुना होगा, अ, फिल्म मेकर हैं, इन्होंने अब बायोपिक बनानी है Chettur अ, संकरन नायर। इनके नाम के आगे जो है पहले जो है सर जुड़ा हुआ है, यानी कि ब्रिटेन ने इनको जो है ये उपाधि दी होगी। और नायर जी जो है ये आपके मालाबार के पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट में मनकरा विलेज में जो है अठारह सौ सत्तावन में पैदा हुए थे। history के पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन UPSC कुछ ऐसे पूछता है जो अब मतलब क्योंकि अब वो एग्जॉस्ट हो चुका है कि कहाँ से लाए क्वेश्चंस, ठीक। तो इस तरीके के जो, अ, कम जिनके बारे में बात होती रही है वो उनका अब काफ़ी महत्व बढ़ता जा रहा है। तो उसी के संदर्भ में जो है वाले क्वेश्चंस हम लोग आपके लिए ला रहे हैं और इंपॉर्टेंट भी है इस समय current affair में भी है। देखिए चेत्तूर जी जो थे ये आपके एरिस्टोक्रेटिक फैमिली से पैदा हुए थे, एक कुलीन परिवार से आते थे। और इसमें जो है इन्होंने क्या है कि इनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे, जो इनके जो, अ, परदादा थे, जो, अ, दादाजी थे, ये सब लोग ईस्ट इंडिया कंपनी में कोई काम कर रहा था, कोई सिविल डिविजनल ऑफिसर था, जैसे कि आज है ना एसडीएम होते हैं वैसे ही, ठीक। तो काफ़ी मतलब ब्रिटिशर्स में इन लोग के मतलब जो इनके दादा परदादा ये सब लोग कार्यरत थे, ठीक। और इसके बाद इन्होंने खुद जो है ग्रेजुएशन किया लॉ में आपका प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास के। और इन्होंने जब डिग्री ले ली तो इनको हायर किया एक सर होराशियो शेफर्ड जी ने, ठीक। और ये होराशियो शेफर्ड बाद में चीफ जस्टिस भी बने थे आपके मद्रास हाई कोर्ट के।
और कुछ आ, पहले के दिनों में जब ये लोग जब लॉयर बने ये तो नायर जो है काफ़ी जो है डिफाइंड एटीट्यूड के थे, यानी कि उडंड रवैया के थे, जो बात है मुंह पे सीधे, ठीक है, और बिल्कुल जो खड़ी बात वाली बात थी, और काफ़ी पैशनेट एडवोकेट थे, समाज सुधार के लिए काफ़ी इन्होंने मतलब दृढ़ निश्चय कर रखा था, सेल्फ डिटर्मिनेशन कर रखे थे कि भैया समाज सुधार होना चाहिए और भारत में, ठीक। और व्हाट रियली, अब इनके लिए जो मेन जो इनका एक मतलब कैरियर का होता है ना, हर किसी की लाइफ का एक कैरियर का एक फ्लैश पॉइंट होता है, उस फ्लैश पॉइंट में जो है यहाँ पे इनके साथ में क्या था कि जो माइकल ओ डॉयर था, जिसने जो है ना वो जलियांवाला बाग में जाके कह दिया था कि भून दो सबको, ठीक, तो इनके खिलाफ इन्होंने केस लड़ा था, माइकल ओ डायर के खिलाफ जो है इन्होंने केस लड़ा था। और देखिए ये चीज इतनी आसान नहीं थी उस समय, जो डायर थे आपके, उनके खिलाफ इन्होंने देखिए एक तो एक बुक भी लिखी, ठीक, केस भी लड़ा। बुक क्या नाम थी आपका, गांधी और अनार्की, ठीक। और केस क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि भैया जज जो सारे लॉ अंग्रेजों के, ठीक, कोर्ट भी अंग्रेजों का, ठीक, और जो प्रिसाइड कर रहा जो जज है वो भी अंग्रेज, तो उन सबके सामने भी ये लड़े और इन्होंने जो है जलियांवाला बाग मैसाकर की के जो जिम्मेदार थे डायर, उनके खिलाफ काफी अच्छी जो है इन्होंने दलील वहां पे पेश करी। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, आज आपके सामने आपके विरोधी चार लोग खड़े हो जाए तो आपकी जो है हालत खराब हो जाती है। और समझिए उस समय तो सभी इनके विरोधी थे और फिर भी जो है इन्होंने बात रखी भारतीयों की तरफ से, बहुत बड़ी बात है ये। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अगर देखा जाए 1987 में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के सबसे यंगेस्ट उस समय 1987 में कब बना था, 1997 में सॉरी, कब बना था सेफ्टी वॉल्व ये इंडियन नेशनल कांग्रेस आपका 1885 में, तो ए ओ ह्यूम जी ने इसको किया था, याद होगा आपको। और यंगेस्ट प्रेसिडेंट थे उस समय ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के। और अभी तक, ठीक, जब से उसके बाद भी मलयाली यानी केरला के से सिर्फ और सिर्फ अकेले एक प्रेसिडेंट जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के बने थे, ठीक। 1902 में देखिए उसके बाद भी जो है ब्रिटिश, ब्रिटेन के जो थे लोग थे उन्होंने इनको उपाधियां देते रहे भाई साहब, इनको कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रखा, क्योंकि एक चीज होती है, काबिलियत को आप कभी हरा नहीं सकते, उसको आप कुछ देर के लिए दबा सकते हैं उसके अनुसार, समझ रहे हो, वो खुद दबता है तभी दबा सकते हो, लेकिन काबिलियत को आप कभी दबा नहीं सकते। काबिलियत जो है आगे निकलेगी निकलेगी। लॉर्ड कर्जन तभी देखिए, और ब्रिटेन में एक बात है, ब्रिटेन चाहे कुछ भी हो जाए, जो काबिल था उन्होंने हमेशा उसका जो है, जो है सादा सत्कार किया था, इतने बुरे नहीं थे अगर देखा जाए तो, ठीक। तो 1902 में लॉर्ड कर्जन जो कि बंगाल के विभाजन के लिए भी जिम्मेदार थे, उन्होंने इनको चेत्तूर जी को जो है रेले यूनिवर्सिटी कमीशन में रखा था। देखिए अब मैं, मैंने कई सारे जो है ये रेड लाइन में करता हूँ तो जैसे क्या है कि हम लोग जो है पूरा साठ दिन का जो है कोर्स कवर कर चुके हैं, रिवाइज कर चुके हैं, ऑलरेडी हम लोग फिर से जो है रिवाइज कर रहे हैं। तो होता क्या है, current affair भी में भी आप अगर कुछ पढ़ रहे हो, history से मान लीजिए वाला टॉपिक आया, तो अब मैंने ये जैसे ये ये यहाँ पे मैंने इसलिए इसको कर रखा, मैं वैसे बता रहा हूँ ताकि आप लोग तैयारी कैसे करो, ठीक। तो अगर आपने रेलवे यूनिवर्सिटी कमीशन पढ़ा तो जितनी भी कमीशन है, ठीक, एजुकेशन से संबंधित या जो भी थी ब्रिटिश के टाइम पे, वो भी पढ़ डालो, रिवाइज करो आज, ठीक। तो अलग से पेज में लिखते चलो और इसको जो है रिवाइज जरूर करना। रेलवे यूनिवर्सिटी कमीशन में भी लॉर्ड कर्जन ने इनको जो है रखा था एज ए मेंबर। 1904 में इनको companion of the Indian empire घोषित किया गया, अपॉइंट किया गया, मतलब भारतीय साम्राज्य के साथी और किंग जो मतलब किंग एम्परर जो थे उन्होंने इनको अपॉइंट किया था as a companion of the Indian empire. 1912 में आपका नाइटेड मतलब एक नाइट एक जो है किताब होता था उसका जो है किताब इनको दिया गया 1908 में, ठीक। 1908 अगर आपके दिमाग में आ रहा है या आना चाहिए कि 1908 में क्या हुआ था, बाल गंगाधर तिलक जी जो क्या थे बताइए, जेल गए थे या जेल से वापस आ गए थे बताइए, ठीक, और किस कारण गए थे। तो इनको 1908 में जो है परमानेंट जज बना दिया गया चेत्तूर जी को मद्रास हाई कोर्ट में। और उसके बाद एक और केस देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बुडा बुडासना और फातिमा 1914 में ये केस हुआ था। इसमें एक इन्होंने काफी रेडिकल जजमेंट दिया। रेडिकल जजमेंट ये होता है कि जो भी चल रहा है उसके खिलाफ, ठीक, तो इसलिए मतलब जो है उसके मतलब काफी बड़ा चेंज लाते हुए जजमेंट दिया, जिसमें इन्होंने ये भी ये कहा कि कोई व्यक्ति अगर हिंदुइज्म में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक, तो उसको आउटकास्ट मतलब वो जो है बहिष्कृत नहीं किया जाएगा समाज से। अब देखिए जब ये आउटकास्ट वाली बात आई तो मेरे दिमाग में क्या आया, एक बचपन बचाओ आंदोलन वाले जो एनजीओ के जो फाउंडर हैं जिनका नाम है कल कैलाश सत्यार्थी जी, इनको national sorry Nobel peace prize भी मिला था। अब इन्होंने सत्यार्थी जो लिखते हैं मतलब ट्रस्ट ट्रस्टवर्दी होगा क्या होगा, ट्रुथ सीकर होगा, ठीक। तो सत्यार्थी जो है इनका कोई सरनेम नहीं है, इनको भी बहिष्कृत कर दिया गया था इनके समाज से, तो इन्होंने अपना सरनेम हटा के अपना सत्यार्थी कर दिया। तो अब यहाँ से भी हमें क्या सीख मिलती है, दृढ़ निश्चय अगर कर लिया तो मंजिल मिलेगी मिलेगी। और देखो नोबल पीस प्राइज से नवाजा गया, कितनी बड़ी बात है, ठीक। 1915 में देखिए, अब देखिए क्या हो रहा है, इसी के साथ में कितनी सारी चीजें मैं आपके कराता जा रहा हूँ, ठीक। यही होती है इंटरलिंकिंग, एक साथ रिवीजन 75 जी होगा ताकि कुछ भी आ जाए आपका रिमेंबर रहे और वहां पे आप बेहतरीन नंबर लेकर आओ। देखो 1915 में क्या हुआ कि ये वॉइसरॉय के काउंसिल के काउंसिल के मेंबर भी बने और इनको एजुकेशन पोर्टफोलियो दिया गया। पोर्टफोलियो के मैंने यहाँ पे मार्क क्यों कर रखा है, क्योंकि पोर्टफोलियो सिस्टम आया था ब्रिटिश के टाइम पे 1860 में, और पोर्टफोलियो का क्या मतलब होता है, अलग अलग मंत्रालय बना गए, बना दिए गए। जैसे आज मंत्रालय है एजुकेशन का, आज जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उससे पहले एक, एक नया मंत्रालय आया, इसको कवर कर दिया जाएगा, जिसका नाम है आपका मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, ठीक। तो ये जो है कोऑपरेटिव जो है ना 19 जो आर्टिकल में जिसको संशोधन करके लाया भी गया था, शायद 97 संशोधन था, एक बार कमेंट करके बताइएगा। तो जो सहकारी सहकारी जो समितियाँ होती ना, उसको बनाया गया नया मंत्रालय है मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, ठीक। और इसका जो है दिया गया है, मोदी जी ने बोला है समृद्धि, मतलब सहकारी से समृद्धि इसका स्लोगन दिया गया, नया है तो आ सकता है। तो पोर्टफोलियो सिस्टम ये था और ये वायसराय काउंसिल में एजुकेशन पोर्टफोलियो चेत्तूर जी को दिया गया। 1990 में देखा जाए तो इन्होंने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था जब मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया, जिसमें कि कुछ प्रावधान बढ़ाए गए भारतीयों के लिए और जो है जिसमें डायआर्की लाया गया था। देखिए डायआर्की जो होता है वह द्वैध शासन होता है, ये एक कार्यकारिणी की चीज है जो सरकार में उसकी बात हो रही है। वही दूसरा जो होता है बाई कैमरलिज्म होता है। बाई कैमरलिज्म क्या होता है भाई साहब कि ये जो है आपका द्विसदनीय सिस्टम होता है, जैसे कि लोकसभा राज्यसभा। एक एक चीज, एक टॉपिक पे कितने टॉपिक कवर हो रहे हैं आपके, खुद सोचिए, गिन लिए, अगर कोई गिन के बता सकता तो बता देगा, ठीक। तो इसमें भी काफी इन्होंने जो है हेल्प करी और इंडियंस का पार्टिसिपेशन बढ़ाया गया, ठीक। कैसा लगा ये? अच्छा लगा तो लाइक का बटन तुरंत तोड़ो। देखो जिसके पास एक भी लाइक का बटन तोड़ो यार, फिर दिलवा देंगे, चिंता ना करो। कई लोग कमेंट करके बोल रहे थे। देखिए पंजाब सूबा आंदोलन हुआ और ये जो है क्या है कि अभी संदर्भ यह है कि शिरोमणि गुरु द्वारा प्रबंधक कमेटी जो है एस जी पी जी सी बोला जाता है इसे, इन्होंने 4 जुलाई 1955 को स्वर्ण मंदिर में क्या हुआ था कि पुलिस कार्रवाई हो गई थी, तो उसकी वर्षगांठ को जो है चिन्हित किया है और इसमें कार्यक्रम रखा था। अब हुआ क्या था उस समय, देखिए पंजाब जब भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो लैंग्वेज के बेस में काफ़ी, लैंग्वेज के बेस पे जो है काफ़ी जो है बंटवारा करने की बात हुई थी कि लैंग्वेज के बेस पे, तमिल के लैंग्वेज के बेस पे अलग-अलग जो है राज्य बनाया जाना चाहिए। तो उसी के उसमें जो है एक पंजाबी स्पीकिंग जो था एरिया, उसके लिए भी बात चल रही थी, तो इसको नाम दिया गया था पंजाब सूबा, कि भैया पंजाब सूबा, पंजाबी पीपल जो पंजाबी स्पीकिंग पीपल हैं उनके लिए एक अलग से एक स्टेट बनाया जाए, बनाया जाए। और इसके लिए शिरोमणि अकाली दल जो है, ठीक, इन्होंने मूवमेंट को चलाया, इसको बढ़ाया कि भैया पंजाबी स्पीकिंग स्टेट होना चाहिए। और इनका अपोजिशन भी था। आप देखिए जो अप, जो फेवर में थे वो क्या बोलते थे कि पंजाबी सूबा अमर रहे, और दूसरे जो लोग थे जो अपोज कर रहे थे वो बोलते थे महापंजाब, ठीक। उसमें क्या है कि पंजाबी स्पीकिंग ना भी हो, उससे बड़ा जो है पंजाब लेने की बात करते थे, स्टेट बनाने की बात करते थे। अप्रैल 1955 में क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने यार देखा कि कई कई मतलब आपस में ही झड़प हो रही है, कोई फेवर में है, कोई अपोजिशन में है, लॉ एंड ऑर्डर जो है, शांति व्यवस्था जो है लग रहा था कि भैया खतरनाक हो सकती है, भंग हो सकती है, तो उन्होंने 144 धारा लगा दिया, कर्फ्यू लगा दिया आपका सीआरपीसी के अंतर्गत, ठीक, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के अंतर्गत। अब हुआ क्या, इसके बाद जब बैन लग गया तो जो शिरोमणि अकाली दल थे उन्होंने फ्रीडम ऑफ स्पीच को देख कहा कि भैया अभिव्यक्ति की आज़ादी के खिलाफ ऐसा चीज़ है, हम जो भी बोल रहे हैं, हम कोई आ, कोई किसी को वायलेंट थोड़ी ना कर रहे हैं। तो उन्होंने फिर भी क्या किया यहाँ पे, इन्होंने एक प्रोटेस्ट रखा 24 अप्रैल 1955 को अमृतसर में और कहा कि हम पीसफुल तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से, अहिंसा के साथ में, मतलब हिंसा नहीं, अहिंसा के साथ में प्रोटेस्ट करेंगे 10 मई 1955 को। लेकिन फिर पंजाबी उन्होंने पंजाबी सूबा के स्लोगन पे जो है फिर से बैन लगा हुआ था जो कि अभी मतलब कह रहे थे कि इसको रिवोक करो, ठीक। अब इसकी वजह से क्या हुआ, कई सारे लोग जो है अरेस्ट हुए, उसमें एक रिबेलियन थे जिनका नाम था मास्टर तारा सिंह, ठीक। तो तारा सिंह को जब अटैक कर, देखो कितनी अच्छी स्टोरी है, ठीक, पूरा स्टोरी तरीके से सुनते चले आइए, एक एक चीज आपको समझ में आ जाएगी, ठीक। तो इसमें देखिए पंजाबी स्पीकिंग स्टेट की बात था, इन्होंने क्या कहा, पंजाब जो मास्टर तारा सिंह जी थे उन्होंने कहा कि पंजाब स्पीकिंग एरिया जो है पॉपुलेशन जो है उसको बनाना चाहिए, कोई भी इसको जो है तोड़ मरोड़ नहीं सकता है, जैसे कि आर्टिकल नंबर तीन के अंतर्गत हो जाता है, ठीक। तो आर्टिकल नंबर तीन क्या बोलता है, दो क्या बोलता है, चलिए कमेंट करके बताइएगा। तो ये मतलब इंक्रीज और डिक्रीज का नहीं करना चाहिए और एग्जिस्टिंग जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको कॉम्प्लिकेटेड मत करिए, पंजाबी स्पीकिंग के लिए एक अलग से स्टेट दीजिए और हम भैया कॉन्स्टिट्यूशन जो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन उसके अंदर ही रहेंगे, ये बात कही मास्टर तारा सिंह जी ने, ठीक, जब अरेस्ट हो रहे थे तब। तो नॉन वायलेंट मूवमेंट जो था ये जुलाई में काफी ऊपर बढ़ गया और फिर वॉलंटियर जो थे उन्होंने थोड़ा सा ये चीज करी कि ये अकाल तख्त यानी कि जो गोल्डन टेम्पल है वहां पहुंच गए और पुलिस वालों ने भी थोड़ा सा ये था कि धार्मिक उसको जो है रखना चाहिए था इन्हें, तो इन्होंने लेकिन ये सोचा कि भैया ये बढ़ रहा है और रिलीजन का लोग सहारा ले रहे हैं और भारत में जो है हम सेकुलर देश हैं, तो उन्होंने क्या किया, इन्होंने वहां जाके भी आ, पुलिस ने जो है गोल्डन टेम्पल में भी चले गए और थोड़ा सा जो है जैसा कि यहाँ पे न्यूज में लिखा हुआ था कि स्वर्ण मंदिर में पुलिस की कार्रवाई कैसे सामने आई, ये हुआ कि जूते उते पहन के अंदर चले गए। अश्विनी कुमार जी उस समय डीजीपी थे और चार जुलाई को ही जो है सुबह चार बजे इन लोगों ने जूते उते पहन के और टेम्पल में घुस गए। वहां पे किचन जो लंगर वंगर लगता है, कम्युनिटी किचन होता है, उसको जो है रोक दिया, सब यूटेंसिल ले गए, मतलब जबरदस्ती। तो ये और गुरु रामदास सराय एक था, वहां पे भी रेड किया और जो प्रीस्ट थे उस, उनको भी अरेस्ट कर लिया। कई आठ हजार वॉलंटियर को अरेस्ट किया गया, बारह हजार वॉलंटियर जो है अरेस्टेड हुए, जिन मतलब लिफ्ट बैन कराने के लिए चक्कर में ये सब लोग भी अरेस्ट हुए। और काफी फिर बाद में ये हुआ जो सीएम थे, चीफ मिनिस्टर थे भीमसेन साचर जी, उन्होंने पंजाबी स्लो, स्लोगन था सूबा स्लोगन वाला, उन उस पे बैन हटा दिया बारह जुलाई 1955 को। और फिर आ, लेकिन मास्टर तारा सिंह जी जो थे वो रिलीज हुए थे काफी बाद में, सितंबर आठ 1955 को, ठीक। तो ये तो बात हुई 1955 की। बाद में एक ऑपरेशन हुआ था, ठीक, उन्नीस सौ चौरासी के जो असैसिनेशन हुआ था इंदिरा गांधी जी का, उन्होंने भी कुछ इस तरीके का डिसीजन लिया था, ठीक। तो भिंडरावाला जी एक थे, तो उन मतलब वो गोल्डन टेम्पल में चले गए थे और खालिस्तान की वो बात बात कर रहे थे। खालिस्तान एक अभी तक तो देखिए बात चल रही थी यहाँ पे पंजाबी स्टेट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत की बात हो रही थी, लेकिन खालिस्तान आज भी ये चल रही है मुहिम। ये क्या कहता है कि पंजाब स्पीकिंग पीपल का एक अलग ही देश होना चाहिए, ठीक है। उसमें पाकिस्तान का भी एरिया, क्योंकि पंजाब तो पहले जो बड़ा था, अब उसको विभाजन के बाद में पाकिस्तान में कुछ चला गया, कुछ भारत में रह गया। तो खालिस्तान क्या बात करता है कि जो खालसा का रहने की जो मतलब पंजाबी स्पीकिंग पीपल का हो, तो भिंडरावाला थे वो गोल्डन टेम्पल चले गए थे, तो एक ऑपरेशन चलाया गया था, उसका नाम आप लोग को बताना है, ठीक। तो देखिए पहले से लेके आखिरी तक का पूरा जो है स्टोरी आपको बता दी। अगर आपने सुन ली तो कभी भी आपको कोई जो है क्वेश्चन इससे संबंधित कुछ भी आएगा तो आप भूलोगे नहीं, ये मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ, ठीक। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, जो टॉपिक है सॉरी, वो है Co-WIN से, जो आपको पता होगा, जिसमें हम लोग वैक्सीनेशन के लिए जो है एप्लीकेशन जाके जो है वो करते हैं, वैक्सीनेशन स्लॉट चुनते हैं। तो अभी इससे संबंधित एक ग्लोबल ग्लोबल कॉन्क्लेव हुआ था, इसमें मोदी जी ने जो है इनॉग्रेट किया डिजिटली, और इसमें बहुत सारे देशों ने भाग लिया यार, गजब, बिल्कुल 142 देशों ने भाग लिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और बहुत सारे देश, मतलब छोटे सेंट किट्स, नेविस, जाम्बिया, इन सबने भी पार्ट लिया। और फिर ये किसने किसने करवाया था ये वाला जो कंक्लेव था, देखिए हेल्थ मिनिस्ट्री ने कराया था, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने कराया था और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने कराया था। ये क्या है इसके बारे में जरूर कमेंट करिए। नेशनल हेल्थ अथॉरिटी को किसके अंतर्गत आता है, क्या उद्देश्य है, ये आपको जरूर बताना। तो ये जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया गया है कॉन्क्लेव इन तीनों के द्वारा, और यहाँ पे मेन उद्देश्य जो था इस कॉन्क्लेव को कराने का वो ये था कि भैया Co-WIN जो प्लेटफॉर्म है इसको डिजिटल पब्लिक गुड पूरी दुनिया के लिए हमें करना है। तो वो कैसे करेंगे भाई? ठीक भाई, भारतीय तो इसके अंदर वैक्सीन बुक करा सकते हैं ना, दूसरे कैसे कर सकते हैं? मतलब क्या इसमें एक मतलब दिमाग में एक सवाल आता है। तो digitally public good, public good मतलब सार्वजनिक जो है वस्तु बनानी है पूरी दुनिया के लिए, तो वो इस तरीके से होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है कि 50 कंट्रियों ने इंटरेस्ट दिखाया है कि Co-WIN प्लेटफॉर्म को यूज करने के लिए, ठीक। और इसीलिए जैसे कि कनाडा, मैक्सिको, नाइजीरिया, बड़ी बड़ी कंट्रीज भी हैं, तो इन्होंने कहा है कि जो कोड है, कोड समझ रहे हो, जो वेबसाइट बनाने का, जो एप्लीकेशन बनाने का जो कोड किया गया है कंप्यूटर लैंग्वेज में, उस कोड को हम ओपन सोर्स रखेंगे। ओपन सोर्स समझ रहे हो, जैसे डब्ल्यू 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 है, कोई भी यूज करता है, ठीक, वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक। किसने इसको बनाया था? टिम बर्नर्स ली, ठीक, टिम बर्नर्स ली। और अभी जो है डब्ल्यू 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 को एनएफटी के अंतर्गत, ये इंपॉर्टेंट है देखना, एनएफटी पे क्वेश्चन आएगा इस बार UPSC में, ठीक, मैं दावे के साथ कह रहा हूं ये आएगा, अगर ना आए तो मुझे गाली दे देना, कोई बात नहीं, लेकिन आएगा। ऐसे चीजें जो लगातार न्यूज में हो, कोई उसको ध्यान नहीं दे रहा है, वही चीज वो UPSC पूछेगा, क्योंकि जिसने प्रीवियस क्वेश्चन लगाए हैं, जिसने UPSC के प्रीलिम्स को 5 बार क्लियर किया है, वो ये चीजें समझता है, ठीक। तो इसको बोलते हैं एनएफटी को नॉन फंजिबल टोकन, ठीक, नॉन। इसी तरीके की चिंता न करिए, अभी मैं रिवीजन 60 दिन का जो हुआ है, इसके बाद मैं आपको current affair के Topics भी दूंगा, थोड़ा नजदीक आने दीजिए, थोड़े और Topics समझ में आ जाएं कि कौन कौन से आ सकते हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगा, ताकि current affair भी आपका आसानी से जो है आप एक निर्धारित तरीके से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको करें।
रिवाइज, ताकि क्योंकि टाइम कम है। तो नॉन फंजिबल टोकन बोलते हैं इसे, तो ये अभी जो है बेचा गया है आपका वर्ल्ड वाइड वेब को। तो उसी तरीके से जो ये कोड है ये इसको ओपन सोर्स है, कोई भी यूज कर सकता है, ये वाली बात कही गई है भारत के द्वारा, जो कि बहुत अच्छी बात है। भारत ने भी कहा है कि हम इसको बौद्धिक संपदा के राइट के अंतर्गत नहीं रखेंगे, सब लोग यूज करिए, ये सभी के लिए है। और इसमें गवर्नमेंट ने ये भी कहा है ये कोड जो है वो कंट्रियों को दिया जाएगा ताकि वो लोग भी अपने यहाँ एक ऑर्डरली और पारदर्शिता के साथ वैक्सीनेशन प्रोग्राम चला सकें, व्यवस्थित और पारदर्शी टीकाकरण कार्यक्रम चला सकें, जो भी जो है चाहते हैं। ठीक, CoWIN है क्या? ठीक, CoWIN का फुल फॉर्म भी जरूरी है, कहीं जो है स्टेट पीसी एग्जामिनेशन हो सकता है उसमें ही पूछ ले। तो फुल फॉर्म है Covid vaccine intelligent work, Covid vaccine intelligent work. ठीक, दो जनवरी 2021 में इसको चालू किया गया था वैक्सीनेशन प्रोग्राम। और ये वेबसाइट जो क्रिएट करी गई है इसमें क्या है, वैक्सीन के स्लॉट आप बुक कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं कि वैक्सीनेशन ड्राइव कैसी चल रही है पूरे भारत में, और साथ ही साथ कोविड का वैक्सीन आपने जैसे वैक्सीन लगवा ली है तो उसका सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा। ये कई जगह काम आ सकता है सर्टिफिकेट, आपको पता है, आपका जो है वीजा एप्लीकेशन में और जाने के लिए भी इधर उधर भी आपको ही मिल सकता है। तो ई पोर्टल है, इसकी विशेषताएं क्या है CoWIN की? ई पोर्टल है जो अलाउ करता है बेनिफिशियरी को कि वो अपना वैक्सीन स्लॉट ले और जो है कुछ नहीं, सिंपल नंबर दे के ओटीपी डाल के जो है रजिस्टर कर सकता है, आधार कार्ड डिटेल दे दे और फिर उसके बाद जो है वैक्सीनेशन स्लॉट पे जा सकता है। दिन रात जब भी उसको मन है तब वो जा सकता है। अपने चार फैमिली मेंबर्स को भी इस पे डाल सकता है, उनके लिए जो है आप अपना और चार फैमिली मेंबर्स, तो पांच लोग जो है एक ही व्यक्ति कर सकता है। अपना प्रोफाइल और स्लॉट भी बुक करके वैक्सीनेशन करा सकता है। सक्सेसफुल वैक्सीनेशन हो जाए तो आप सर्टिफिकेट जो है उसको आप प्रमाण पत्र जो है उसको आप कर सकते हो डाउनलोड। और ये आपको वैक्सीन सर्टिफिकेट जो है कई जगह पासपोर्ट और इन सब पे लिंक करके आपको आसानी होगी ट्रेवल करने में। अगला क्वेश्चन है, आज के क्वेश्चन, आज के टॉपिक जो है ना बहुत ही बिल्कुल लल्लन टॉप टॉपिक है सारे के सारे। एक उसी में उसी के उसमें जो है एक ये वाला टॉपिक भी है। और आपको पहले बता दे रहा हूँ, आज कई लोग कहते हैं सर आप बाद में बताते हैं तो हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, तो आज Fly Ash पे ही क्वेश्चन भी है। तो एनटीपीसी, ठीक, Fly Ash पहले बता दूं, जैसे चिमनी होती है तो जहां पर भी थर्मल पावर प्लांट, यहाँ पे एनर्जी बनाई जाती है थर्मल कोल को जगा के, तो क्या होता है कि जो चिमनी होती है तो हवा के साथ में जो है जो फ्लाई हो जाती है ऐश, ऐश मतलब राख, ठीक, तो उसको Fly Ash बोला जाता है। फिर उसको जो है कलेक्ट कर लेते हैं एक जगह, पूरा जो है टॉप बना कलेक्ट कर लिया जाता है। तो उसको Fly Ash को फिर काफी इसके बेनिफिट्स भी हैं, कई सारे कंसर्न्स भी हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। हालांकि बेनिफिट में अगर हम इसको बदल दें तो कंसर्न्स काफी कम हो जाते हैं। इसी के देखिए कई सारी राख जो है वो जमीन पे भी गिर जाती है, उसको बॉटम ऐश कहा जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। तो एनटीपीसी जो है उस जो कि एक महारत्ना सीपीएसयू है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत आती है और इंडिया का सबसे बड़ा जो है इंटीग्रेटेड पावर प्रोड्यूसर है। इसने कहा है कि हम सौ प्रतिशत तक यूटिलाइज करना चाहते हैं Fly Ash जो, और हमने इसके लिए टेंडर निकालने हैं कि सेल करना चाहते हैं Fly Ash के, जो भी चाहता है वो इसको खरीद ले। और जो इसके एडवांटेजेस हैं, जो इसके बेनिफिट हैं, जो इसके एप्लीकेशन है, जो भी इसके यूजेस हैं, उसको वो करे। टेंडर निकाले गए हैं, एक जुलाई से पच्चीस जुलाई तक जाएगा। ठीक, टेंडर मतलब कि निविदा। एनटीपीसी के बारे में हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, उन्नीस सौ पचहत्तर में आया था। और ये सिर्फ कोयले से नहीं, गैस और इन सबसे हाइड्रो से भी पावर बनाता है, एनर्जी बनाता है, बिजली बनाता है। इसकी आवश्यकता देखिए क्या है, देखिए सस्टेनेबल ऐश यूटिलाइजेशन करना है। अगर ये वातावरण में ऐसे ही पड़ी रहे तो ये एयर पोल्यूशन कर सकती है, अगर ये जमीन में पानी के साथ चली जाए तो ये वाटर को पोल्यूट कर सकती है, ये करती है इस तरीके से, ठीक। और अगर ये अगर जमीन पे ही पड़ी रहे तो ये इतनी कड़ी वहीं पे हो जाएगी पानी से मिलने पर कि वहां पे कोई जो वनस्पति वो उग नहीं पाएगी। तो इसलिए यार इसको जो है यूटिलाइज कर लिया जाए। यूटिलाइज कैसे करोगे आप? सीमेंट, कंक्रीट प्रोडक्ट, ब्रिक और ये सब बनाने में। कई सारे आपने लोग ने देखे होंगे जो नई नई बिल्डिंग्स बन रही हैं उसमें जो है Fly Ash का काम किया से, मतलब ईंट की जगह इसका यूज किया जा रहा है, सीमेंट में इसको मिक्स किया जा रहा है, ठीक। तो इसके जो बाई प्रोडक्ट हैं कोल के जनरेशन से ये बनता है, कोल के सॉरी कोल जलाकर जो पावर जनरेशन होता है उसका बाई प्रोडक्ट होता है Fly Ash, तो उसको जो है आप लोग यूज कर सकते हो इस तरीके से, ठीक। और इसमें इन्होंने जो है कोलैबोरेट किया है कई सारी सीमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ में एनटीपीसी ने, और इंडियन रेलवेज को यूज करते हुए उनके नेटवर्क को हर जगह ये इकोनॉमिकली, आर्थिक रूप से और पर्यावरण पर्यावरण को बचाते हुए भेजेंगे Fly Ash, ठीक। Fly Ash क्या होती है, इसको कई सारे नामों से जाना जाता है। फ्लू ऐश भी बोलते हैं, कोल ऐश भी बोलते हैं, पुलवराइज्ड या चूर्णित ईंधन राख भी बोलते हैं, ठीक। ये काफी मतलब फाइन पार्टिकुलेट होता है और कोल फायर्ड बॉयलर्स में इसे पाया जाता है। और Fly Ash जो होता है इसके अंतर्गत इसका जो कंपोजिशन, जो रचना है वो भी समझ लेते हैं, रचनात्मक इसका जो पहलू है। देखिए इसके अंदर सिलिकॉन डाइऑक्साइड क्या हो, भी होता है, ठीक। सिलिकॉन डाइऑक्साइड क्या है, जिससे कांच वांच बनता है, आपने सुना होगा, ठीक। इससे जो है आपके सेमीकंडक्टर्स भी बनते हैं, जो लोग इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के होंगे तो उनको पता होगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के। इसमें एल्यूमिनियम भी है, इसमें फेरिक ऑक्साइड भी है, इसमें कैल्शियम ऑक्साइड भी है, ठीक। और इससे जो है रोड का बेस बनाने के लिए, मेटल रिकवरी करने के लिए और सीमेंट प्रोडक्ट के लिए काफी यूज आता है। इसके हार्मफुल इफेक्ट समझ लीजिए, एयर पोल्यूशन जैसे मैंने आपको बताया, कैंसर डिजीज, एयर पोल्यूशन हो जाए तो हार्ट डिजीज, कैंसर, स्ट्रोक भी आ जाती है, रेस्पिरेटरी डिजीज भी हो जाती है। और इसमें कई सारे जो है स्पिल्स करके वाटर बॉडीज को भी जो जैसे मैंने आपको बताया उनको भी जो है नुकसान पहुंचा सकता है। ये, अच्छा, एक इसमें आंकलन किया गया कि भैया अगर इलेक्ट्रिसिटी जितनी जनरेट किया जा रहा है, मान लीजिए एक यूनिट बनाई जा रही है, अगर आप कोयले को जला के बना रहे हो, ठीक, इलेक्ट्रिसिटी, और वैसे ही यूनिट जो है अगर आप न्यूक्लियर पावर के थ्रू बना रहे हो, ठीक, तो न्यूक्लियर जो वेस्ट होता है, जो अपशिष्ट होता है, उसके कंपैरिजन में देखा जाए तो Fly Ash जो है वो ज्यादा विकिरण, सौ गुना ज्यादा विकिरण प्रोड्यूस करता है न्यूक्लियर वेस्ट से भी ज्यादा। तो ये काफी खतरनाक भी है। आप समझो रेडिएशन काफी ज्यादा, एक यूनिट इलेक्ट्रिसिटी अगर दोनों का बराबर यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बना रहे हो न्यूक्लियर से भी, कोल से भी, तो Fly Ash का जो विकिरण है और न्यूक्लियर वेस्ट का जो विकिरण है, Fly Ash का 100 गुना ज्यादा है, ठीक। तो आप इसको देखो, इतने सारे पॉइंट्स में बता दिए, अगर इससे क्वेश्चन मैंने पूछा है तो अब मेरे ख्याल से आप इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिख सकते हो। जो मैंने चिमनी क-, बनाया था करके, आप लोग भी उसको दिखा सकते हो। It will, it gives a very good impression, it gives a better presentation and examiner thinks कि हाँ भाई इसको इलस्ट्रेट करना भी बंदे को आता है, ठीक। तो आगे जाके जब किसी गंवार जो है पॉलिटिशियन को ias बन के आप समझाओगे तो वो समझ जाएगा, ये वाली बात है, ठीक। It also pollutes the soil, soil को मतलब मृदा को जो है पोल्यूट वोल्यूट कर देता है, और जो पेड़ों की जो रूट होती है वो डेवलप नहीं हो पाती, जो मैंने आप लोगों को पहले बताया, ठीक। अगला जो टॉपिक है यार, ये तो बहुत ही खतरनाक टॉपिक है, इसका नाम है Anti-Methanogenic Feed Supplement. आप समझ भी नहीं सकते ये टॉपिक मतलब किससे संबंधित है। आपका Harit Dhara, ठीक, आपका Indian Council of agriculture Research जो है आईसीएआर इंस्टीट्यूट, इन्होंने अभी क्या है Harit Dhara बनाया है Anti-Methanogenic Feed Supplement. अब जो मवेशी हैं, ठीक, मवेशी हो गए, भैंस हो गई, गाय हो गई, जिससे हम, अ, दूध निकालते हैं, तो उन लोगों के अंदर क्या है कि जो मवेशियों से ये कहा जाता है कि भैया क्लाइमेट चेंज मवेशियों की वजह से भी होता है। अब भैया आप कहोगे यही कैसे हो रहा, तो ये इसलिए ऐसे हो रहा है कि जो मवेशी हैं उनका जो खाने का तरीका होता है, पाचन क्रिया जो होती है, उसको हम लोग कहते हैं रूमिफिकेशन, ठीक, जुगाली करके खाते हैं, आपने देखा होगा। भैया जो मवेशी होते हैं इनके चार पेट होते हैं, आप समझना। सबसे पहले वाला जो होता है वो होता है आमाशय, जिसको रूमेन बोलते हैं। तो रूमेन में ये लोग क्या है, ये फीड डालेंगे जो, जिसकी वजह से मीथेन जो है आपका सी एच फोर, ठीक, मीथेन जो है कम पैदा होगा। और मीथेन वैसे तो देखिए कम समय तक रहता है वातावरण में, लेकिन अगर इसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल आप समझो, ठीक, तो कार्बन डाइऑक्साइड के परिप्रेक्ष्य में इसको जोड़ा जाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जितना क्लाइमेट चेंज करता है, जितना व-, जो है ग्लोबल, अ, वार्मिंग करता है, हीट करता है, उसका 22 गुना होता है, जहां तक मुझे याद आ रहा है, ठीक। तो मतलब ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है मीथेन का। और मीथे का हमारे यहाँ भैया आपको पता है मवेशी जो है, भैंस, बफेलो, इन सबके जो सेंसर्स है आप लोगों को मालूम है, सबसे ज्यादा दुनिया में हमारे यहाँ जो पाए जाते हैं। तो अब इनकी वजह से क्या है कि, अ, मीथेन बहुत ज्यादा मात्रा में निकलता है, ठीक, तो उसकी वजह से जो है क्लाइमेट चेंज भी हो रहा है। तो क्लाइमेट चेंज को भी बचाना है, बहुत ही अच्छा है, ये आप लिख सकते हो उस वहां पे एग्जाम्पल में। ऐसे एग्जाम्पल लिखोगे एग्जामिनर बिल्कुल तार तार बिल्कुल गार्डन गार्डन हो जाएगा उसका दिल। अब इसमें क्या करेगा ये कि एक तो पहली बात तो ये होगा कि अला आपको, आपने इसको खिलाया Anti-Methanogenic Feed, तो उसकी वजह से क्या है, एक तो जो है मीथेन जो है कम बनेगा, ठीक, अमाशय में जाके, अमाशय में जाके, रुमेन में जाके ये जो है आपका ये कम बनाएगा मीथेन। साथ ही साथ उनको जो है ज़्यादा जो है, अ, वेट अच्छा होगा, दूध भी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी जो है निकलेगा, ये सारी चीजें होंगी। ठीक, आपका हरित धारा एसडी जो है ये क्या करता है कि एक प्रोटोजोआ होता है माइक्रोब, उनकी पॉपुलेशन को डिक्रीज कर देता है र्यूमन में, यानी कि आमाशय में। अब डिक्रीज करने की वजह से क्या है कि भैया हाइड्रोजन प्रोड्यूस नहीं हो पाता है, और जो है जो आर्किया है, ये आर्किया क्या होता है, बैक्टीरिया की तरह ही एक जीवाश्म है, मतलब बैक्टीरिया की तरह ही जीवाणु है सॉरी, तो वो जो है फिर रिडक्शन CO2 के साथ हो नहीं पाता, जिसकी वजह से मीथेन नहीं बन पाता है। ठीक, और जो आपको पता है कि उष्ण कटिबंधीय जो प्लांट है, ट्रॉपिकल प्लांट है, टैनिन वाले जो जिनके अंदर टैनिन होता है, ये एक तरीके के बिटर और एस्ट्रिजेंट केमिकल कंपाउंड है, रासायनिक यौगिक है, तो ये जो है इसलिए इम्पोर्टेंट है ये टैनिन कि ये जो प्रोटोजोआ है इसको रिमूव कर देता है र्यूमन से। ठीक, जब ये रहेगा नहीं तो उसकी वजह से क्या होगा कि आपका हाइड्रोजन बनेगा नहीं, हाइड्रोजन बनेगा नहीं तो CO2 जो है वो भी उसके साथ मिल नहीं पाएगा, तो CH4 बन नहीं पाएगा, केमिकल कंपाउंड बन नहीं पाएगा, ये चीज़ है। तो ये कैसे प्रिपेयर किया गया है आपका हरित धारा? टेनिन रिच जो प्लांट है, हाइड्रोलाइसेबल, ठीक, प्लांट जो है कंडेंस्ड, उसको जो है एबंडेंटली काफी ज्यादा मात्रा मिल जाता है, उससे प्रिपेयर किया गया हरित धारा। अगर वो पूछ ले तो भैया टेनिन रिच प्लांट है, हाइड्रोली हाइड्रोलिसेबल से बनाया गया है, और ये काफी सस्ता भी है, छह रुपये प्रति किलो है। और जो है एनिमल की एज जो है तीन महीने ज़्यादा होनी चाहिए, बस ये थोड़ा सा यहाँ पे देखने वाली बात है। हो सकता है एक स्टेट में पूछ ले कि भैया एनिमल को शुरुआती दौर से ही खिलाने लगो, बचपन बच्चा पैदा होते ही, तो नहीं, ऐसा नहीं है, तीन महीने के बाद है। और जब उसका जो है फुली र्यूमन जो होता है, जो पहला आमाशय जो होता है, पहला जो पेट होता है, वो पूरी तरीके से डेवलप हो चुका होता है। ठीक, तो ये किसको दिया जाता है आपका, गायों को, भेड़ों को दिया जा सकता है। और मीथेन जो है इससे सत्रह से बीस प्रतिशत तक कम हो जाएगा, जो कि बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। मिल्क का प्रोडक्शन भी बढ़ेगा और बॉडी का वेट गेन भी बढ़ेगा। <laughs> कि मतलब यार भैंस तो वैसे ही इतनी, गाय तो वैसे ही इतनी मोटी और उसका वेट बढ़ा दे रहे हो यार, क्या मतलब है। खैर फर्मेंटेशन जो होता है, किवड़न जो होता है, इसमें अगर हरित धारा का यूज करेगा तो इसमें जो है प्रोड्यूस करेगा मोर प्रोपायोनिक एसिड। ठीक, प्रोपायोनिक एसिड का ज़्यादा बनेगा, जिसकी वजह से एनर्जी ज़्यादा होगी, लैक्टोज प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, बॉडी वेट बढ़ेगा, इकोनॉमिक बेनिफिट भी होगा। भैया दूध ज़्यादा तो ज़्यादा दूध जो है फार्मर बेचेगा। ठीक, अच्छा सहकारिता वाली जो मंत्री, सहकारिता वाला जो मंत्रालय बना है, तो कुछ सहकारी जो कमेटियां हैं उनका नाम मैंने आप लोग पहले बताया, फिर बता देता हूँ। डेयरी संबंधित अमूल है, खाद्य जो आपकी सॉरी फर्टिलाइजर से संबंधित यानी कि उर्वरक से संबंधित इफ्को है। ठीक, और आप लोगों को कोई पता है तो जरूर नाम उनका बताइएगा। ठीक, और पशुओं में मीथेन का उत्पादन और उत्सर्जन कैसे होता है? देखिए मीथेन जो है एनिमल र्यूमन जो इसका पहला पेट होता है, इसके अंदर जो मटेरियल प्लांट का जाता है जब ये खाता है तो उसमें सेलुलोज, फाइबर, स्टार्च, शुगर ये सारी चीज़ें होती हैं। तो फर्मेंट करने के बाद जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है डाइजेशन करते हैं, न्यूट्रिएंट ऑब्जर्वेशन कराते हैं, तो इसी में जब कार्बोहाइड्रेट का फर्मेंटेशन यानी कि होता है आपका किवड़न, तो उसकी वजह से जो है सी ओ टू हाइड्रोजन बनता है। ठीक, वो मिलके जो है कंपाउंड बना लेते हैं सी एच फोर। अब इसमें जो एक सबस्ट्रेट होता है आर्किया, आर्किया क्या है, एक जीवाणु है जो कि र्यूमेन में होता है और ये बैक्टीरिया की तरह ही होता है, ये प्रोड्यूस करता है फिर आपका मीथेन।
ठीक, अब विच द एनिमल, और फिर जब वो डकार आती है तो उसको निकाल देता है, ये वाली बात है। इसी के साथ में हम लोग आ गए अपने फेवरेट सेक्शन में जिसका नाम है कौन बनेगा ias पीसीएस। ठीक, इसके लिए पहला चरण जो होता है, प्रारंभिक परीक्षा जो होती है, उसमें प्रीलिम्स में आपके जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं, उनको कैसे सॉल्व करना चाहिए, किन किन बातों पर ध्यान देना चाहिए और कौन कौन से ट्रिक आपको लगा के क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए बेहतरीन तरीके से विदाउट नेगेटिव मार्किंग किए, वो हम लोग यहाँ पे समझते हैं। देखिए इफी आप लोगों ने सुना होगा, international film festival of India, ये इससे संबंधित कुछ स्टेटमेंट दिए गए, ट्रू आपको देखना है, बताना है कौन कौन से हैं, ठीक, उन्हीं को मार्क करना है। उन्नीस सत्तर से चालू हुआ था, क्या ये उन्नीस सत्तर चालू हुआ था, आप लोगों को बताइए। ज्यादातर जो है ये गोवा में होता है, ठीक, इस साल भी गोवा में ही होगा नवंबर में, और ये एकदम सही है। तीसरा तो आप लोगों को पता ही है। और उसके बाद जो ये ऑर्गेनाइज कौन करेगा, डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल जो है वो गोवा की गवर्नमेंट के साथ में और इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के साथ में मिलकर करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे पहला वाला स्टेटमेंट गलत है, उन्नीस सौ बावन में ये चालू हुआ था। और पहला वाला गलत है तो आपका पहला वाला जिसमें इसमें उसको निकाल दो तो आपका बचा बी आंसर। उन्नीस सौ बावन में चालू हुआ था, हर साल ये आ, होता है, फिल्म इंडस्ट्री के रिकॉग्नाइज किया जाता है कौन कौन जो है आउटस्टैंडिंग वर्क इन्होंने किया है, बहुत ही बेहतरीन उत्कृष्ट कार्य। और ये जो है इस बार जो है आपका गोवा में फिर से होगा, ज़्यादातर गोवा में ही होता है। और सत्यजीत रे जी जो थे एक फिल्मकार थे बहुत बड़े, उनकी बर्थ जो है को कमरेट करेंगे याद करते हुए, जो है सौ साल हो गए हैं उसको ट्रिब्यूट, उनको इसके लिए ट्रिब्यूट दिया जाएगा, ठीक। काफ़ी मतलब सत्यजीत रे जी ने अपने उस समय मतलब काफ़ी समय पहले उन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी फिल्में बनाई। मतलब वही है ना कि अगर जज्बा हो अंदर तो ज़रूर आप उसको जो है पा सकते हैं, बस ये है कि आप कोई फिर बहाना नहीं चलता है, ये वाली बात है। अगर सिलेक्शन आप लोगों को लेना है तो लेना है, ठीक। कई लोग जो है कई टेलीग्राम का चैनल ही नहीं ढूंढ पा रहे हैं, ये वाला ओनली UPSC वाला जहाँ पे जो है आंसर लिख सकते हैं, मतलब कोई पिक्चर को जो है डाउनलोड करना होगा तो कहीं जाके भी डाउनलोड कर लेंगे, ठीक। कहीं कोई वीडियो देखना होगा उल्टा सीधा तो वो कहीं पे जाके कहीं से भी कैसे करके वीपीएन लगा के इनकॉग्निटिव मोड में जाके कैसे भी देख लेंगे, लेकिन जो है टेलीग्राम का ग्रुप नहीं मिल पाता है उनको, ठीक, आंसर नहीं लिख पाएंगे। यार कुछ तो करो इसको, कैसे होगा सिलेक्शन, ठीक है। तो इसको पॉजिटिवली लेते हुए प्लीज आंसर दीजिए। देखिए ये इंपॉर्टेंट बहुत है क्वेश्चन, इन्वेस्ट इंडिया संबंधित है, इसको अभी अवार्ड मिला है रिसेंटली, तो इसलिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। इससे संबंधित कुछ स्टेटमेंट दिए गए, ट्रू कौन सा ये बताना। देखिए ये भारत का राष्ट्रीय निवेश संवर्धन और सुविधा एजेंसी है, मतलब भारत में जहां जहां निवेश है उसके लिए है। पहला स्टेटमेंट एकदम सही है। दूसरा ये कि दो, 2009 में चालू किया गया था और ये not perfect non profit venture है, गैर लाभकारी उद्यम है। और ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत आता है। क्या सही है statement? Ministry of commerce and industry के अंतर्गत आता है, बिल्कुल सही है स्टेटमेंट। और लेकिन इससे पहले क्या है, ये DPIIT यानी कि department for promotion of industry, उद्योगों का संवर्धन और इंटरनल ट्रेड, ठीक, जो आंतरिक जो व्यापार है उसके डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है। अभी इन्वेस्ट इंडिया को एक संस्था है ओसीओ ग्लोबल, उसने दुनिया में मोस्ट इनोवेटिव, ठीक, इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी करार दिया है 2021 में। That is a very nice thing. और भारत को मतलब काफी नाम इसमें इससे ऊँचा हुआ है। और इन्वेस्ट इंडिया को दुनिया की सबसे नवीन निवेश संवर्धन एजेंसी का जो है खिताब दिया गया। ओसीओ ग्लोबल जो है ऐसी वैसी नहीं है, काफी अच्छी leading economic development advisory firm है। आप ये मत समझना कि किसी को पकड़ लिया और जबरदस्ती अवार्ड दिलवा दिया, ऐसा नहीं है। काफी लीडिंग आर्थिक विकास के लिए एडवाइजरी फर्म है, काफी अच्छी, चर्चित, बहुचर्चित है। और ये दुनिया की गवर्नमेंट और कंपनी के साथ में काम करती है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट और ट्रेड अट्रैक्शन से संबंधित। और अगला जो हमारा जो पड़ाव है वो है पड़ाव क्वेश्चन नंबर 52 का, और इसमें daily UPSC mains general studies answer writing free practice हम लोग करते हैं। 7 जुलाई का जो क्वेश्चन है, और मैं पूरा इसको पढ़ाया है मैंने आज, इसका तो आंसर जो लोग नहीं भी लिखते हैं ना, मैं चाहता हूँ वो भी लिखें और वो भी पढ़ें बाकियों का किस तरीके से। ज़्यादातर तो आज देखिए कंटेंट सभी के पास होगा, ठीक, बस आप लोगों को करना क्या है कि किस तरीके से प्रेजेंट करना अच्छे से अच्छे, कम शब्दों में ज़्यादा बात करते हुए, ऐसे ऐसे ज़्यादा नहीं, जितना पूछा गया है क्वेश्चन को दो बार पढ़िए और फिर वही चीज़ लिखिए जो पूछी गई है क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार। क्वेश्चन है Fly Ash क्या है, ठीक, आपका जो है उड़ती हुई राख वाली बात है, ये क्या है और इसके क्या बेनिफिट है और क्या कंसर्न है, एक्सप्लेन करना है आप लोगों को, ठीक। तो आप लोग ऐसे करके जो है टेबुलेशन मेथड में भी कर सकते हो, जैसा भी आपको सही लगे प्रेजेंटेशन बढ़िया करिएगा। इसी के साथ में हम लोग का आज का सेशन खत्म होता है। लाइक का बटन तोड़ डालो, बनवा दूँगा मेरे भाई, कोई टेंशन नहीं है। शेयर और सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। और हमारा जो ये मिशन चल रहा है जिसमें हम लोग current affair बढ़िया से करा के सब कुछ बैकग्राउंड और इंटरलिंकिंग और अच्छे अच्छे आप लोग का जो है पूरा चीज़ जो है क्लियर करते हुए कौन से फैक्ट्स को हम लोग आपका सिलेक्शन करा सकें, ये एक मिशन है हमारा। आप लोग इसमें हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह 10 बजे। तब तक के लिए आप लोग सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है। वंदे वंदे मातरम।